Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. इस video में हम radioisotopes के बारे में पढ़ेंगे और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram चैनल का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। सो, इस लेक्चर में हम पढ़ने क्या वाले हैं, लेक्चर रिव्यू देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि भाई radioisotopes होते क्या हैं। Then हम देखेंगे Types of radiation क्या है, radiation decay chain क्या होता है, इसके अलावा जो radioisotopes हैं उसके एप्लीकेशंस क्या-क्या हैं, और साथ ही साथ हम रेडियो आइसोटोप की जो Properties हैं उनके बारे में भी कवर कर लेंगे, ठीक है। ओके, तो इस पूरे लेक्चर में ये सारे पॉइंट्स हम क्लियर करने वाले हैं और आपको इसके नोट्स भी मिल जाएंगे Telegram चैनल के ऊपर, ठीक है। तो ये स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं भाई आइसोटोप हम किसको बोल रहे हैं, ठीक है। सो आइसोटोप जो है वो ऐसे एलिमेंट होते हैं जिनके अंदर सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं, ठीक है। यानी जिनके अंदर प्रोटॉन का नंबर तो सेम होगा लेकिन जो न्यूट्रॉन है उनका नंबर डिफरेंट होगा। ओके, ऐसे एलिमेंट, ऐसे एलिमेंट जिनमें सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होता है, same number of sorry same number of proton होता है और डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होता है, डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम आइसोटॉप्स बोलते हैं, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा आइसोटोप किसको बोल रहे हैं। सो, अब आते हैं रेडियो आइसोटोप हम किसको बोलेंगे भाई। देखो ये रेडियो आइसोटोप क्या होगा, सेम ही होगा कि सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन होगा, सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन होगा और डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होगा, डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होगा। लेकिन इनका जो न्यूक्ली है गाइस, इनके पास में जो न्यूक्ली है, ठीक है, वो क्या होता है, अनस्टेबल होता है। क्या होता है, अनस्टेबल होता है। और इस वजह से इनके अंदर क्या होता है, ये अपने आप को स्टेबल करने के लिए कुछ एनर्जी जो होती है उसको रिलीज करते हैं। किसकी फॉर्म में, रेडिएशन की फॉर्म में एनर्जी को एमिट करते हैं, एनर्जी एमिट करते हैं। तो ऐसे एलिमेंट जिनमें सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन है, डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है और जो न्यूक्ली है इनका वो अनस्टेबल है और स्टेबल, अ, बनाने के लिए अपने आप को ये अपने अंदर की जो एनर्जी है, एक्सेस ऑफ एनर्जी है, उसको रेडिएशन की फॉर्म में बाहर एमिट करते हैं और ऐसे एलिमेंट को हम radioisotopes बोलते हैं। I hope समझ में आ गया होगा।
आप यहाँ देख सकते हैं इसका डेफिनेशन, ऐसे एटॉम्स जिनके पास में सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन है, ठीक है, और डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है, जिनका जो न्यूक्ली है वो काफ़ी अनस्टेबल होता है और इस वजह से इनके पास में एक्सेस एनर्जी जो है वो एमिट करते हैं रेडिएशन की फॉर्म में, और ऐसे एटॉम्स या एलिमेंट्स को हम क्या बोलते हैं, radioisotopes बोलते हैं। आप यहाँ एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हैं जो हाइड्रोजन के आइसोटोप हैं वो, ठीक है, आइसोटोप ऑफ हाइड्रोजन। हम प्रोटियम में देखते हैं भाई न्यूट्रॉन जीरो है, प्रोटॉन वन है, ठीक है, यानी डिफरेंट नंबर ऑफ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होगा। लेकिन यहाँ पे आप देखो ड्यूटीरियम में प्रोटॉन एक है, न्यूट्रॉन भी एक है, और प्रोटॉन यहाँ पे एक है और न्यूट्रॉन दो है। जो ट्रीटियम होता है वो रेडियो एक्टिव होता है, ठीक है, बाकी सारे के सारे जो है वो रेडियो एक्टिव नहीं होते हैं। तो इन सब में आप देख पा रहे हो सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन है, यहाँ भी प्रोटॉन एक है, यहाँ भी एक है, यहाँ भी एक है, यहाँ न्यूट्रॉन जीरो है, यहाँ एक है और यहाँ दो है। तो इस तरह से हाइड्रोजन के ये आइसोटॉप्स हो गए प्रोटियम, ड्यूटीरियम और ट्रीटियम। नेक्स्ट एग्जाम्पल अगर हम देखें तो कार्बन का देखते हैं। तो कार्बन में हम देख रहे हैं प्रोटॉन सिक्स है, न्यूट्रॉन सिक्स है, यहाँ पे प्रोटॉन सिक्स है, न्यूट्रॉन सेवन है, यहाँ पे प्रोटॉन सिक्स है और न्यूट्रॉन एट है। तो इस तरह से ये कार्बन के आइसोटोप हो गए, जहाँ पे प्रोटॉन का नंबर तो सब में सेम है, लेकिन न्यूट्रॉन का जो नंबर है वो सब में डिफरेंट डिफरेंट है। और यहाँ पे जो कार्बन फोर्टीन होता है वो रेडियो एक्टिव होता है, ठीक है, यानी इसका जो न्यूक्ली है वो अनस्टेबल होगा और एक्सेस जो एनर्जी होगी उसको ये रेडिएशन के फॉर्म में एमिट करेगा। तो इस तरह से हम एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं कार्बन जो है, कार्बन के आइसोटोप और हाइड्रोजन के आइसोटोप्स, और कार्बन चौदह यहाँ पे क्या है, रेडियो एक्टिव है। नेक्स्ट क्या है, रेडियो एक्टिव डिके क्या है भाई। सो रेडियो एक्टिव डिके एक ऐसी प्रोसेस है जिसके अंदर जो रेडियो एक्टिव एटम होता है वो स्पॉन्टेनियसली गिव ऑफ रेडिएशन, यानी रेडिएशन को एमिट करता है in the form of energy, energy की फॉर्म में, और पार्टिकल और reach a more stable state. यानी कि कोई भी एटॉम है हमारे पास में, ठीक है, जो भी रेडियो एक्टिव एटॉम है वो रेडिएशन की फॉर्म में अपनी एनर्जी को क्या करेगा, एमिट करेगा, ठीक है। इसी प्रोसेस को हम रेडियो एक्टिव डिके बोलते हैं और अपने आप को ये बाद में स्टेबल कर लेगा, स्टेबिलिटी आ जाएगी, क्योंकि अभी ये अनस्टेबल है और उसके अंदर एनर्जी भर भर के भरी हुई है और ये एनर्जी को रेडिएशन की फॉर्म में एमिट कर देगा और ये खुद स्टेबल हो जाएगा। ओके, इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, रेडियो एक्टिव डिके बोलते हैं।
अभी नेक्स्ट पॉइंट पे आता है गाइस, इसमें नेक्स्ट पॉइंट क्या है, properties of radioisotope. Radioisotope की Properties क्या क्या हैं। फर्स्ट प्रॉपर्टी की बात करें तो हमने देख लिया कि भाई ये क्या करते हैं, रेडिएशन को एमिट करते हैं, क्योंकि इनका जो न्यूक्ली है वो अनस्टेबल होता है और ये अपने एक्सेस एनर्जी जो इनके अंदर भरी हुई है उसको, उस एनर्जी को रेडिएशन के फॉर्म में एमिट कर देते हैं। इनके अंदर क्या होता है, पेनेट्रेशन का पावर होता है, ठीक है। लाइक मान लो कोई कागज़ है, इसको पेनेट्रेट करके ये आगे जा सकते हैं। मान लो कोई, अ, कपड़ा है, ठीक है, उसको पेनेट्रेट करके आगे जा सकते हैं। इस तरह से पेनेट्रेशन का पावर होता है इनमें और हाफ लाइफ का एक प्रॉपर्टी ये रखते हैं, ठीक है। हाफ लाइफ को हम आगे देखेंगे। अगर हम मैं टाइप ऑफ रेडिएशन की बात करूं तो टाइप ऑफ रेडिएशन, चार टाइप के रेडिएशन हमें देखने को मिलते हैं। अल्फा पार्टिकल हो गए, सेकंड बीटा पार्टिकल हो गए, थर्ड जो है वो गामा रेज हो गई, और फोर्थ जो टाइप है रेडिएशन का वो हो गए न्यूट्रॉन्स, ठीक है। वन बाय वन करके हम alpha particle, beta particle, gamma rays और न्यूट्रॉन्स को देखेंगे और इनकी Properties के बारे में देखेंगे, इनकी क्या स्पेशलिटी होती है, ठीक है, उन सब के बारे में पढ़ेंगे। So radioactive atom give off one or more these type of radiation to reach a more stable state. जो भी रेडियो एक्टिव एटॉम्स होते हैं वो क्या करते हैं, या तो ये इनमें से किसी टाइप का एक रेडिएशन को एमिट करेंगे या फिर एक से ज़्यादा टाइप के रेडिएशन को वो एमिट कर सकते हैं। ओके, सो हर एक टाइप का जो रेडिएशन होता है उसका अपना एक डिफरेंट प्रॉपर्टी होता है, ठीक है, कि हम उसको कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं। और वो जो, जैसे कि अल्फा का अलग प्रॉपर्टी होगा, बीटा का अलग होगा, गामा रेज का अलग होगा, न्यूट्रॉन्स का अलग प्रॉपर्टी होगा। और हाँ, इनको हम डिटेक्ट कैसे कर सकते हैं और ये कैसे किसी भी ऑर्गेनिज्म को या फिर किसी भी चीज़ को अफेक्ट कैसे करते हैं, ठीक है। सो सबसे पहले क्या है, अल्फा पार्टिकल हो गया रेडिएशन का टाइप, बीटा पार्टिकल हो गया, गामा रेज हो गई और न्यूट्रॉन हो गया। और अभी हम पढ़ेंगे अल्फा पार्टिकल के बारे में। सो जो अल्फा पार्टिकल होते हैं वो बहुत लार्ज पार्टिकल होते हैं गाइज, ठीक है। अल्फा पार्टिकल बहुत लार्ज पार्टिकल होते हैं और एयर के अंदर सिर्फ एक इंच तक ये ऊपर की साइड में ट्रेवल कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये ज़्यादा बड़े पार्टिकल है, दैट्स वाई ज़्यादा एयर में ट्रेवल नहीं कर पाएंगे। सो अल्फा पार्टिकल को इजीली हम ब्लॉक कर सकते हैं। मान लो हमने कोई, अ, एक कागज़ का पेपर यहाँ लगा दिया और यहाँ से हम अल्फा रेज या अल्फा पार्टिकल को डाल रहे हैं, तो अगर कागज़ का पेपर है तो ये इस, ये कागज़ का पेपर ही इसको ब्लॉक कर देगा, ठीक है। ये कागज़ का जो सीट है यही ब्लॉक कर देगा। दैट्स वाई अल्फा पार्टिकल जो है उनको इजीली ब्लॉक किया जा सकता है as thin as sheet of paper, यानी पेपर का एक पतला सा पेपर है वो भी इसको ब्लॉक कर सकता है।
नेक्स्ट है alpha particle do not present an external hazard to people, यानी कि अल्फा पार्टिकल से अगर हम एक्सटर्नल हैजार्ड की बात करें, यानी एक्सटर्नल जो भी हार्मफुलनेस है वो नहीं होगा। एक्सटर्नली अल्फा पार्टिकल किसी भी ऑर्गेनिज्म को हानि नहीं पहुंचाएँगे, हार्म नहीं करेंगे, ठीक है। They can't get through our outer layer of dead skin cells. मान लो ये हमारी स्किन है, ये इसको क्रॉस ही नहीं कर पाएँगे भाई, क्योंकि एक पतला सा कागज़ इसको रोक पा रहा है तो हमारी स्किन तो उसको रोक ही पाएगी, ठीक है। तो एक्सटर्नल कोई हैजार्ड नहीं होता इसका। However they can very damaging to cell inside our bodies. मान लो कि डायरेक्ट तो ये स्किन के थ्रू नहीं पहुँचा हमारी बॉडी में, लेकिन ब्रीथ से चला गया, सांस लेते टाइम कोई अल्फा पार्टिकल हमारी बॉडी के अंदर एंटर कर गया, या फिर मान लो कि कुछ खा रहे थे और उसमें ऐसा कोई रेडियो एक्टिव मटेरियल चला गया जो कि अल्फा को, अल्फा पार्टिकल को एमिट करता है, ठीक है, तो इस तरह से अपनी हमारी बॉडी में पहुँच गया। या फिर कोई घाव हो गया आपका, कहीं से कट लग गया और उस कट के थ्रू हमारा, हमारी बॉडी में जो है वो अल्फा पार्टिकल चला गया, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, ऐसी कंडीशन में जब बॉडी के अंदर की किसी भी तरह से एंटर कर जाता है तब हमारी जो सेल हैं बॉडी के अंदर उनको ये बहुत ज़्यादा हार्म पहुंचा सकता है अल्फा पार्टिकल। ओके, तो अल्फा पार्टिकल से रिलेटेड ये कुछ जानकारी थी या फिर इंफॉर्मेशन बोल सकते हैं या फिर इसकी प्रॉपर्टी बोल सकते हैं। और फाइनली ये जो है अगर बॉडी के अंदर एंटर कर जाता है तो बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल रहता है। नेक्स्ट बात करते हैं बीटा पार्टिकल की। बीटा पार्टिकल जो है वो बहुत स्मॉलर पार्टिकल होते हैं और एयर में कई फीट तक ये ट्रेवल कर सकते हैं क्योंकि स्मॉल पार्टिकल है, ठीक है। अगर स्मॉल पार्टिकल होगा तो लाइट भी होगा वेट में as compare to alpha particle. Then beta particles can blocked effectively, effectively with a few inches of plastic or even a layer of clothing. अब ये बीटा पार्टिकल हमने अल्फा पार्टिकल में देखा था कि कागज़ की सीट से ही ब्लॉक हो रहे हैं। अब ये बीटा पार्टिकल कागज़ की सीट को तो पार कर जाएँगे भाई, इसको पेनेट्रेट कर जाएँगे, लेकिन अगर हमने एक प्लास्टिक का यूज़ कर लिया या फिर हमने एक कपड़े का यूज़ भी कर लिया ना, तो कपड़े का यूज़ करने से ये आगे इसको क्रॉस नहीं कर पाएँगे, पेनेट्रेट नहीं कर पाएँगे। यानी प्लास्टिक और कपड़े से इसको हम क्या कर सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं। However beta particle carry enough energy cause burn on exposed skin. और ये क्या करते हैं, हमारी जो स्किन है, मान लो इसके ऊपर बीटा पार्टिकल पड़े तो हो सकता है ये अंदर तो एंटर ना कर पाए, लेकिन स्किन के ऊपर ये जलन सी पैदा कर देंगे, ठीक है। अगर बीटा पार्टिकल हमारे स्किन पे पड़े तो वहाँ पे जलन होने लग जाएगी, ओके। तो ये स्किन के लिए इस तरह से क्या है, हार्मफुल है। और बाई चांस जो इंटरनल हैजार्ड्स भी ये रखते हैं कि ब्रीथ के थ्रू ये बीटा पार्टिकल है हमारी बॉडी में चले गए, या फिर कुछ ऐसा रेडियो एक्टिव मटेरियल हमने खा लिया जो कि बीटा को एमिट करता हो, या फिर जो ओपन वाउंड है यानी कोई घाव हो गया और उसके थ्रू बॉडी के अंदर बीटा पार्टिकल एंटर कर गए, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरनल हैजार्ड रखते हैं और बॉडी के अंदर जो सेल्स हैं उनको ये डैमेज कर सकते हैं। ओके, ये कुछ Properties थी बीटा पार्टिकल्स की। नेक्स्ट देखते हैं गामा रेज के बारे में। गामा रेज जो है वो एयर में काफ़ी दूर तक भाई ट्रेवल कर सकती है, ठीक है। Gamma rays are primarily an external hazard because of their ability to go through material. ये एक्सटर्नल हैजार्ड्स रखती है गामा रेज क्योंकि ये कई चीज़ों को, जैसे कि हमने देखा जो कागज़ का सीट है, ठीक है, एक पेपर सीट है, उस उससे हमारा ब्लॉक हो जा रहा था alpha particle, alpha particle. Okay, then हमारे पास में एक क्लोथ था, मान लो कपड़ा था कोई, अब ये हमारे पास में बीटा पार्टिकल है और बीटा पार्टिकल क्लोथ से ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है, ये बीटा पार्टिकल है। ओके, ये पेपर को तो क्रॉस कर देगा लेकिन क्लोथ को नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर हमारे पास में एक गामा रे है तो वो इस पेपर को भी क्या कर देगी, क्रॉस कर देगी, पेनेट्रेट कर देगी और इस क्लोथ को भी पेनेट्रेट कर देगी, ठीक है। तो इस तरह से इसकी जो पेनेट्रेशन पावर है गामा रेज की, ये बहुत ज़्यादा होती है। दैट्स वाई ये गामा रेज जो वो एक्सटर्नल हैजार्ड्स रखती है, ठीक है। और ये किससे ब्लॉक हो सकती है, मान लो कोई हमारे पास में लेड है, ठीक है, तो उसके अंदर ये पेनेट्रेट होने की इसकी जो डेंसिटी है, लेड के अंदर ज़्यादा डेंस होता है लेड हमारे पास में, और इसकी पेनेट्रेशन जो पावर है वो लेड से गुजरने की वो कम हो जाएगी। Okay, it takes a few inches of lead और other dense substance to block gamma rays, यानी कि हमारे पास में एक लेड या फिर डेंस सब्सटेंस हो होना चाहिए अगर हमें गामा रेज को ब्लॉक करना है। गामा रेज जो है वो इंटरनल हैजार्ड्स भी रखती है। मान लो हमारी बॉडी में ब्रीथ के थ्रू गामा रेज बॉडी में एंटर कर गई, या फिर हमने कुछ ऐसा मटेरियल खा लिया जिस जिससे क्या हो गामा रेज एमिट हो, या फिर कोई ओपन वाउंड से हमारी बॉडी में ये रेज एंटर कर गई, तो ये बॉडी के अंदर सेल्स को क्या कर सकती है, डैमेज कर सकती है। और क्या ये जो गामा रेज है वो इतना ज़्यादा हार्मफुल नहीं है, इंटरनल हैजार्ड इनका इतना ज़्यादा नहीं है जितना बीटा पार्टिकल और अल्फा पार्टिकल का था, ठीक है। गामा रेज जो इंटरनल हैजार्ड्स रखती है वो as compare to alpha and beta के कम रखती है। Okay, So the best way to protect yourself from a gamma emitter is to increase the distance between yourself and the source. तो जहाँ से गामा रेज, जहाँ से इस तरह से कुछ डिनोट करते हैं हम इसको, जहाँ से गामा रेज एमिट होती हैं, अगर हमें इनसे प्रोटेक्शन चाहिए, अपने आप को बचाना है, तो जो सोर्स है, ठीक है, जो सोर्स है और हमारा जो बॉडी है उसका डिस्टेंस ज़्यादा हो, क्योंकि बहुत जगह पे गामा रेज का यूज़ करते हैं भाई, इसके एप्लीकेशंस भी काफ़ी ज़्यादा है मेडिकल इंडस्ट्री में एंड और भी एग्रीकल्चर एंड काफ़ी जगह पे यहाँ पे मतलब यूज़ किया जा सक-, जाता है गामा रेज को। तो जब हम यूज़ करते हैं और हम चाहते हैं कि भाई ये हमें डैमेज भी ना करे, हमें नुकसान भी ना पहुँचाए, तो हमें क्या करना चाहिए कि जो सोर्स है और बॉडी है उसकी डिस्टेंस ज़्यादा रखनी चाहिए, ठीक है। दैट्स वाई अगर हमने डिस्टेंस ज़्यादा रखी तो ये नुकसान भी कम पहुंचाएगी। नेक्स्ट जो टाइप है वो है न्यूट्रॉन्स का। अब न्यूट्रॉन्स के बारे में देखते हैं। न्यूट्रॉन्स आर न्यूट्रल पार्टिकल, ठीक है, इसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं होता भाई, कोई इलेक्ट्रिकल चार्ज नहीं होता न्यूट्रॉन के ऊपर, और ये काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस को ट्रेवल कर सकते हैं एयर में, ठीक है। अल्फा बीटा गामा सबसे ज़्यादा ट्रेवल कर सकते हैं neutron particle. Okay, As neutron travel through matter, they crash with atoms. These atoms can become radioactive. ये एटॉम्स को भी क्रैश कर सकते हैं, ट्रेवल कर सकते हैं, क्योंकि न्यूट्रॉन्स बहुत ज़्यादा मैटर के थ्रू, और वो जो एटॉम है वो रेडियो एक्टिव बन जाते हैं। Neutrons are more effective at damaging cells of the body than are the other form of ionizing radiation such as X-ray और गामा रेज। न्यूट्रॉन्स जो है वो हमारी बॉडी में जो भी सेल है उनको सबसे ज़्यादा डैमेज करेंगे। इनफैक्ट एक्सरे हो गया वो भी डैमेज करते हैं, लेकिन गामा रेज हो गया, ठीक है, वो भी, आ, क्या करते हैं, डैमेज करते हैं बॉडी की सेल्स को, लेकिन उससे भी ज़्यादा डैमेज करने का काम कौन करेगा, न्यूट्रॉन करेगा, ठीक है। नेक्स्ट है the best way to protect against neutron radiation is by providing shielding with thick heavy material such as lead, concrete, rock, dirt. यानी अगर हमें न्यूट्रॉन से, अ, प्रोटेक्ट करना है, ठीक है, तो जा-, सबसे ज़्यादा डेंस मटेरियल होगा ना उसको यूज़ करेंगे ताकि न्यूट्रॉन से प्रोटेक्शन मिल सके। जैसे कि गामा के लिए हम क्या कर रहे थे, लेड का यूज़ कर रहे थे ब्लॉक करने के लिए, ठीक है। न्यूट्रॉन्स को ब्लॉक करने के लिए हम लेड, कंक्रीट, रॉक और डर्ट मटेरियल का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये काफ़ी थिक शील्डिंग होनी चाहिए इसकी, यानी काफ़ी मोटी परत होनी चाहिए इसकी, अगर हमें न्यूट्रॉन को ब्लॉक करना है तो। ओके, सो नेक्स्ट टॉपिक है अपना radioactive decay chain.
कुछ न्यूक्लियट जो है वो एक सीरीज ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरते हैं। मान लो कोई भी आ, कोई भी रेडियो एक्टिव आइसोटोप है, ठीक है, अब उसको उसके अंदर क्या है, जो न्यूक्लियट है वो क्या है, अनस्टेबल है, ये है अनस्टेबल। अब इसको होना है भाई स्टेबल। अब स्टेबल करे होगा तो ये बहुत सारी सीरीज से होके गुजरेगा। ये यहाँ पे स्टेबल हो गया, ओके। अब यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में, यानी अनस्टेबल से स्टेबल बनने तक ये कई सीरीज से होके गुजरता है। मान लो यहाँ पे कुछ और बना, यहाँ पे कुछ और बना, यहाँ कुछ और बना और यहाँ कुछ और बना, फिर फाइनली जाके ये स्टेबल स्टेट में आएगा, ठीक है। अभी एग्जाम्पल से समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यूरेनियम 238, यूरेनियम 238 का एग्जाम्पल लेते हैं रेडियो एक्टिव डिके चेन के लिए, क्योंकि ये जो ट्रांसफॉर्म होता है स्टेबल स्टेट में, ठीक है, और स्टेबल स्टेट में जाएगा तो क्या बना लेगा, ये लेड बना लेगा, okay. But in the process, मान लो लेड बनने से पहले और यूरेनियम 238 अनस्टेबल है, लेड स्टेबल है, इसके बीच में कई स्टेज आती हैं, ठीक है। Several type of radioactive atoms are generated, this is called decay chain. तो आप यूरेनियम 238 को इस तरह से समझ सकते हैं कि अब ये स्टेबल होने के लिए क्या बना लेगा भाई, लेड बना लेगा। और यूरेनियम 238 क्या है, अनस्टेबल है, अनस्टेबल है, लेड क्या है, स्टेबल है। लेकिन इसके बीच में क्या होगा, कई जो है रेडियो एक्टिव एटॉम्स बनेंगे, ठीक है। मान लो इसके बीच में कई रेडियो एक्टिव एटॉम्स बन रहे हैं, पहले ये बनेगा, फिर ये बनेगा, फिर ये, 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 और फिर जाके स्टेबल स्टेट में ये लेड बनाएगा। सो, यहाँ पे कौन कौन से आइसोटोप हमें देखने को मिलते हैं जब यूरेनियम 238 का डिके होता है। सब सबसे पहले क्या बनता है, एक तो थोरियम बनता है, रेडियम बनता है, ओके, इसके अलावा रेडोन बनता है एंड then bismuth बनता है, ठीक है। ये क्या है, रेडियो एक्टिव आइसोटोप है, जो कि रेडियो एक्टिव एटॉम्स है जो कि यूरेनियम 238 से लेके लेड बनने तक बीच में बनेंगे ये, ओके। इस सीरीज ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन को भी हम क्या बोलते हैं, डिके चैन बोलते हैं। I hope समझ में आ गया होगा। आप यहाँ देख सकते हैं यूरेनियम डिके चैन, ठीक है, यहाँ पे हमारे पास में यूरेनियम था, देन ये थोरियम बना इससे, देन रेडियम बना, देन रेडॉन बना और फिर बिस्मथ बना और फिर फाइनली लेड जो है वो एक स्टेबल स्टेज आ जाएगी। और जबकि यूरेनियम क्या था, अनस्टेबल था, और इसके बीच में एक सीरीज बन रही है एटॉम्स की, ओके, स्टेबल बनने तक। आई होप समझ में आ गया होगा कि जो डिके चैन है वो क्या होती है।
अभी आते हैं अपने हाफ लाइफ पे, जो कि एक प्रॉपर्टी है किसकी, रेडियो एक्टिव आइसोटोप की एक अनदर प्रॉपर्टी है। So another feature of each radionuclide is its half life. Okay, so half life हम बोलते किसको है भाई? ये एक टाइम, ऐसा टाइम होता है जिसमें कोई भी रेडियो एक्टिव एटॉम है, मान लो कोई भी एक एटॉम है, ये मान लो कोई एटॉम है, और कैसा एटॉम है, रेडियो एक्टिव एटॉम है, और इसमें मान लो आ, कितने कितने मॉलिक्यूल है या फिर कितने एटॉम है मान सकते हैं, ये कोई रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, इसमें हंड्रेड अगर एटॉम है तो ये क्या होगा, डिके होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, ये जब डिके होना स्टार्ट होगा और जब इसके अंदर सिर्फ फिफ्टी एटॉम बच रहे हों, ठीक है, तब ये जो हाफ टाइम है, ये पूरा डिके होगा तो सारे एटॉम डिके हो जाएंगे इसके अंदर के, और जब ये आधा डिके होगा तो इसमें फिफ्टी एटॉम्स बच जाएंगे, यानी फिफ्टी एटॉम जो है वो डिके हो गए। तो ये आधा डिके होने के लिए जितना टाइम लग रहा है ना, उसको हम क्या बोल रहे हैं, हाफ लाइफ बोल रहे हैं। ठीक है, एक बार वापस से समझते हैं। ठीक है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है मान लो कोई, या फिर एटॉम है, इसको आधा डिके होने में जितना टाइम लगेगा ना, उस टाइम को हम क्या बोलेंगे, हाफ लाइफ बोलेंगे इसकी। ठीक है, half life is the length of time it takes off for half of the radioactive atom of a specific radionuclide to decay. I hope समझ में आ गया होगा। कोई भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट है या एटॉम है, उसको आधा डिके होने के लिए जितना टाइम लगता है उसको हम हाफ लाइफ बोलते हैं। एक good rule of thumb is that after seven half lives you will have less than one percent of the original amount of radiation. यानी कि मान लो हमारे पास में ये रेडियो एक्टिव एटॉम है, अगर ये सात हाफ लाइफ से गुजर गया, ठीक है, उसके बाद में इसका एक परसेंट रेडिएशन भी नहीं बचेगा हमारे पास में लगभग, ठीक है, क्योंकि ये पूरी तरह से डिके हो जाएगा, लगभग एक परसेंट ही रेडिएशन अगर बचेगा तो बचेगा ओरिजिनल अमाउंट का, वरना नहीं बचेगा। देन लास्ट पॉइंट बोल सकते हैं, सेकंड लास्ट बोल सकते हैं, क्योंकि इसके बाद में हम इसके इम्पैक्ट के बारे में भी पढ़ेंगे कि जो रेडियो एक्टिव आइसोटोप है उसके इम्पैक्ट क्या होते हैं। ठीक है, तो एप्लीकेशंस के बारे में देखते हैं कि रेडियो एक्टिव आइसोटोप के क्या-क्या एप्लीकेशन है भाई। नॉर्मली हम गामा रेज का यूज़ करते हैं काफ़ी जगह पे, ठीक है, और एग्रीकल्चर में भी रेडियो एक्टिव आइसोटॉप्स का यूज़ किया जाता है, इसके अलावा इंडस्ट्री में भी इसका यूज़ किया जाता है, साथ ही साथ जो मेडिसिन है उसके अंदर भी हम इसका यूज़ करते हैं, यानी मेडिकल इंडस्ट्री बोल सकते हैं, उसमें भी हम रेडियो एक्टिव आइसोटोप का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, होता ही है इनफैक्ट कई जगह पे। वन बाय वन करके कहाँ कहाँ इसका यूज़ होगा वो हम देखेंगे। देखो सबसे पहले हम देखते हैं use of gamma rays.
ये गामा है, आप ठीक से लिख सकते हैं, इस तरह से कुछ बनता है ये गामा, ठीक है। ये क्या काम आता है, गामा रेज का हम यूज़ करते हैं भाई, जो भी फूड ग्रेन्स है उनको डिसइंफेक्ट करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, गामा रेज का। इसके अलावा अगर हमें फूड स्टफ को क्या करना है, प्रिजर्व करना है, तो प्रिजर्व करने के लिए भी हम गामा रेज का यूज़ करते हैं। यानी जो फूड है उसको काफ़ी टाइम तक, लंबे टाइम तक उसको सुरक्षित रख सके, ठीक है, बिना खराब हुए, यानी प्रिजर्व करने के लिए भी हम किसका यूज़ करते हैं, गामा रेज का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है high yielding disease resistant varieties can be developed by the application of nuclear radiation. यानी खेतों में जितने भी लाइक जो भी यील्डिंग है, यानी कि जितने भी मान लो बीज है या फिर कुछ और है, उसके अंदर डिजीज रेजिस्टेंट बनाने के लिए हम किसका यूज़ कर सकते हैं, गामा रेज का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। देन जो कैंसर है उसके ट्रीटमेंट में भी हम गामा रेज का यूज़ करते हैं, और जो मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको स्टरलाइज करने के लिए भी हम गामा रेज का यूज़ करते हैं। सेकंड जो इसका यूज़ है वो एग्रीकल्चर में किया जाता है। एग्रीकल्चर में अगर हम फोर, कार्बन फोर्टीन की बात करें तो जो फोटोसिंथेसिस है, द काइनेटिक्स ऑफ फोटोसिंथेसिस की स्टडी करने के लिए भी हम इसका यूज़ करते हैं कि किस स्पीड से जो है वो फोटोसिंथेसिस हो रहा है, इसका भी हम कार्बन फोर्टीन की मदद से हेल्प पता लगा सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं। इसके अलावा जो फॉस्फोरस थर्टी टू है उसको हम प्लांट्स के अंदर जो फॉस्फोरस का अब्जॉर्प्शन होता है वो कैसे होता है ये पता लगाने के लिए फॉस्फोरस थर्टी टू का यूज़ करते हैं, ठीक है। थर्ड जो यूज़ है वो इंडस्ट्री के अंदर है, और इंडस्ट्री में जो कार्बन फोर्टीन है उसको हम यूज़ करते हैं एज ए ट्रेसर, ठीक है। कोई भी रिएक्शन मैकेनिज्म है, उस रिएक्शन मैकेनिज्म, कोई भी मैकेनिज्म है, रिएक्शन है, उसकी स्टडी करने के लिए हम एज ए ट्रेसर हम कार्बन फोर्टीन का यूज़ कर सकते हैं, या फिर इसी तरह से और भी बहुत सारे जो भी रेडियो आइसोटोप है हम उनका भी यूज़ कर सकते हैं। कोई भी मैकेनिज्म कैसे हो रही है, मान लो कोई मैकेनिज्म हो रही है, अभी हम एग्जांपल से देखेंगे। यहाँ पे ट्रेसर क्या है, ट्रेसर एक ऐसा केमिकल कंपाउंड है जो कि which one or more atom have been replaced by a radioisotope, जो कि किसी एक या फिर ज़्यादा एटम को रिप्लेस कर सकता है रेडियो आइसोटोप की जगह पे, ठीक है। देखो एक मैकेनिज्म हम देख रहे हैं, एक रिएक्शन हम देख रहे हैं एस्टर हाइड्रोलाइसिस की। अगर हमें यहाँ पे किसी रेडियो आइसोटोप का यूज़ करना है और वो हमारे किस काम आएगा, यहाँ पे एक एस्टर है, ठीक है, ये एस्टर है, ये वाटर है, और यहाँ इस एस्टर और वाटर की रिएक्शन कराने पे हमारे पास बन रहा है एक कार्बोक्सिलिक एसिड और एक अल्कोहल। अब हमें यहाँ पे ये पता करना है कि भाई ये जो ऑक्सीजन आ रहा है यहाँ पे अल्कोहल में, ये ऑक्सीजन वाटर से आया या फिर एस्टर से आया, ठीक है। हमें पता करना है कि अल्कोहल में ये ऑक्सीजन का जो अणु है, मॉलिक्यूल है, ये वाटर से आया है या फिर एस्टर से आया है, हमें ये पता करना है। तो हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, रेड ट्रेसर का यूज़ करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे हमने इसको लेबल कर दिया इस ऑक्सीजन को, जो हमारा वाटर वाला जो ऑक्सीजन है उसको एक ट्रेसर से लेबल कर दिया। ओके, अब यहाँ पे हमें पता लग रहा है कि ये जो कार्बोक्सिलिक एसिड है यहाँ पे ये आ गया वाटर वाला ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल, और जो अल्कोहल है उसमें जो मॉलिक्यूल आया है ऑक्सीजन का वो कहाँ से आया है, एस्टर से आया है। क्योंकि ये लेबल करा हुआ था दैट्स वाई हमें यहाँ पता चल गया कि ऑक्सीजन जो है वो अल्कोहल में कहाँ से आ रही है। तो ऑक्सीजन जो है अल्कोहल में वो एस्टर से आ रही है। ओके, तो इस तरह से पता लगा सकते हैं कि किस तरह से पूरी मैकेनिज्म रिएक्शन काम कर रही है, कौन सा मॉलिक्यूल कौन से आ, पीछे वाले मॉलिक्यूल से बन रहा था, ठीक है। देन नेक्स्ट देखते हैं मेडिसिन में इसका क्या एप्लीकेशंस हैं, क्या यूज़ है। Radioisotopes are use to diagnose many disease. बहुत सारी डिजीज़ को डायग्नोज करने के लिए, पता लगाने के लिए हम इसका यूज़ कर सकते हैं radioisotopes का। क्या क्या यूजेस है भाई? सेवेंटी फोर एस यानी आर्सेनिक बोल सकते हैं, इसका यूज़ कहाँ होता है? जो ट्यूमर है यानी कैंसर का पता लगाने के लिए, डिटेक्ट करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। सोडियम ट्वेंटी फोर का यूज जो है ब्लड क्लॉट की प्रेजेंस को डिटेक्ट करने के लिए किया जाता है। देन आयोडीन वन थर्टी वन का यूज जो है वो थायराइड ग्लैंड की एक्टिविटी की स्टडी करने के लिए किया जाता है। जो नाइन्टी वाई है उसका यूज हम करते हैं आर्थराइटिस जो डिजीज़ है उसके ट्रीटमेंट के लिए। देन फिफ्टी एफ ई है यानी फेरस है, uh, तो उसका यूज़ हम करते हैं डिटेक्शन ऑफ एनीमिया। एनीमिया क्या होता है, जिसमें हम हमें हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, तो अगर हमें पता करना है कि कोई किसी को एनीमिया है या नहीं है तो उसको डिटेक्ट करने के लिए हम फिफ्टी एफ ई का यूज़ करते हैं। थर्टी टू पी यानी थर्टी टू फॉस्फोरस का यूज़ कहाँ किया जाता है, थ्रोम्बोसाइथीमिया एक डिजीज़ है, इसके ट्रीटमेंट में किया जाता है, ठीक है। थ्रोम्बोसाइथीमिया में जो प्लेटलेट्स हैं, जो प्लेटलेट्स हैं, ठीक है, उनका नंबर बढ़ जाता है, तो इसके इस डिजीज़ के ट्रीटमेंट में किसका यूज़ किया जाता है, फॉस्फोरस थर्टी टू का यूज़ किया जाता है। तो मेडिकल जो इंडस्ट्री है उसके अंदर बहुत सारे डिजीज़ को डायग्नोज करने के लिए और बहुत सारे डिजीज़ का ट्रीटमेंट करने के लिए radioisotopes का यूज़ किया जाता है, ठीक है। यानी बहुत ज़्यादा ये हमारे लिए हेल्पफुल भी होते हैं।
एक तरह से देखें तो क्या है, रेडियो आइसोटोप हमारे लिए बहुत हेल्पफुल भी हैं और दूसरी तरफ से देखें तो ये हार्मफुल भी है। अगर ये एक्सेस अमाउंट में हो इनका यूज़ तो क्या हो सकता है, ऑर्गेनिज्म को ये हार्म पहुंचा सकता है, नुकसान पहुंचा सकते हैं, ठीक है। आप इस टेबल में देख सकते हो, वही जो मैंने नोट्स में डाला हुआ है, आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट हैं। आयोडीन 131 का यूज देख सकते हैं, ब्रेन ट्यूमर को लोकेट करने में, monitor cardiac, liver and thyroid activity के अंदर। कोबाल्ट 60 का यूज़ जो है हम कैंसर के ट्रीटमेंट में करते हैं, ठीक है। कार्बन 14 का यूज़ जो है वो metabolism changes for patient with diabetes, got, gout and एमिया, एनीमिया के अंदर करते हैं, ठीक है। कार्बन 11 का यूज़ क्या करते हैं, tagged on to glucose to monitor organ during a PET scan. तो ये डिफरेंट डिफरेंट इसके यूजेज हैं, कहाँ कहाँ पे हम मेडिकल इंडस्ट्री में इनका यूज़ कर सकते हैं। फाइनली या तो हम किसी डिजीज़ को डिटेक्ट करने में करेंगे या फिर उस डिजीज़ को ट्रीट करने के लिए करेंगे, ठीक है। Radiation doses in the radiotherapy cancer, जो, जो हम रेडियोथेरेपी देते हैं कैंसर वाले पेशेंट को, तो उस, उसके अंदर हम क्या करते हैं भाई, अ, कुछ रेडिएशन का एमिशन भी होता है और वो रेडिएशन जो होती हैं वो रेडिएशन कैंसर को ठीक करने के साथ साथ में जो हमारा पेशेंट है उसको नुकसान भी पहुंचा सकती हैं, ठीक है। So radiation and the particle emitted by radioactive nuclei are harmful for living organism. जो भी, अ, रेडियो एक्टिव न्यूक्ली है उसके द्वारा जो भी पार्टिकल एमिट किए गए या फिर रेडिएशन एमिट करी गई वो लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए क्या होते हैं, हार्मफुल होते हैं। ये क्या कर सकते हैं भाई, ये जो रेडिएशन है वो हमारा जो जेनेटिक डिसऑर्डर है वो क्रिएट कर सकती है, वो कोज कर सकती है, ठीक है। यानी जेनेट जीन्स में क्या हो जाएगा, म्यूटेशन भी हो सकता है, हमारे डीएनए को भी अफेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो इस तरह से जेनेटिक डिसऑर्डर या जेनेटिक डिजीज जो है वो कोज हो सकती है रेडिएशन की वजह से। Effect of biological radiation can be measured in term of the unit of unit called RAD, यानी बा-, जो बायोलॉजिकल रेडिएशन है उसका कितना इफेक्ट हुआ है ये मेजर करने के लिए हम किस यूनिट का यूज़ करते हैं, आरएडी का यूज़ करते हैं। आरएडी का मतलब क्या हुआ, रेडिएशन अब्जॉर्ब्ड डोज, ठीक है, यानी कितनी रेडिएशन जो है वो अब्जॉर्ब करी गई डोज की। ओके, ये एक यूनिट है जिसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, बायोलॉजिकल रेडिएशन को मेजर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि भाई वेट को करना है मेजर तो हम क्या करते हैं, किलोग्राम का यूज़ करते हैं। इसी तरह से अगर बायोलॉजिकल रेडिएशन को अगर हमें मेजर करना है तो हम आरएडी का यूज़ करते हैं।
देन लास्ट पॉइंट आता है इम्पैक्ट ऑन ऑर्गेनिजम्स। ऑर्गेनिजम्स पे कैसे इम्पैक्ट करता है भाई, एक तो हमने देखा इसके एप्लीकेशंस भी बहुत सारे हैं, ठीक है, एप्लीकेशन भी बहुत सारे, कई जगह पे ये हमारे लिए हेल्पफुल भी है, लेकिन हर एक चीज़ का पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पहलू होते हैं, ठीक है। अगर वो हमें हेल्प कर रहा है तो वो कहीं ना कहीं हमें हार्म भी पहुंचा रहा होगा। तो ये एक साइड था एप्लीकेशंस का, लेकिन साथ ही साथ ये ऑर्गेनिजम्स के लिए हानिकारक भी है, हार्मफुल भी है। सो प्लांट और animals within the affected area take up radioactive particles and these move through the ecosystem through bioaccumulation. ठीक है, जिस भी एरिया के अंदर रेडियो एक्टिव पार्टिकल्स एमिट हुए हैं वो प्लांट और एनिमल में क्या होता हो जाते हैं, को अफेक्ट करते हैं, क्योंकि इकोसिस्टम में इनका बायो एक्यूमुलेशन होता रहता है। ठीक है, बायो एक्यूमुलेशन में क्या होगा, जैसे कि कोई एनिमल है उसके अंदर मान लो इसने ईट ही कर लिया, या फिर कोई ऐसा रेडियो एक्टिव पार्टिकल जो है वो इसकी बॉडी में एंटर कर गया थ्रू ओपन वाउंड। अब क्या हो जाएगा, वो रेडियो एक्टिव पार्टिकल इसकी बॉडी को तो हार्म पहुंचाएगा ही, और ये अगले जो आने वाले एनिमल है, इनकी जनरेशन है, उनके अंदर भी चला जाएगा। ठीक है, इस तरह से बायो एक्यूमुलेट होता रहेगा। Okay, radiation pollution within water may also accumulate within fish and other aquatic organism. साथ ही साथ ये जो है फिश में भी एक्यूमुलेट हो सकता है, और जो भी एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स हैं, यानी पानी में रहने वाले जितने फिश के अलावा और भी ऑर्गेनिज्म होते हैं, वहाँ पे भी उनमें भी एक्यूमुलेशन इसका हो सकता है। Run off from radiation within the soil provide additional contamination. अगर रेडियो एक्टिव एटॉम जो है वो हमारे सॉइल के अंदर चले जाते हैं तो वहाँ भी एडिशनल कंटामिनेशन कर सकते हैं, यानी सॉइल पॉल्यूशन हमारे लिए बढ़ सकता है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट देखें <clears throat> क्या होगा, radioactive isotope can damage human life following causes. ये रेडियो एक्टिव आइसोटोप है, ये ह्यूमन लाइफ को भी डैमेज कर सकते हैं। बायो एक्टिव रेडिएशंस जैसे कि स्ट्रॉन्शियम हो गया, ये ह्यूमन बॉडी इसको अब्जॉर्ब कर लेती है। ह्यूमन बॉडी ने अब्जॉर्ब कर लिया तो ये क्या होगा, ये हमारी बॉडी के अंदर जो भी टिश्यू हैं उनको डैमेज कर सकता है, साथ ही साथ जो कैंसर है वो भी कॉज कर सकता है। ठीक है, जो भी बायो एक्टिव रेडिएशंस हैं वो हमारी बॉडी जब अब्जॉर्ब करती है तो वो हमारी बॉडी के टिश्यूज़ को डैमेज कर देती है और कैंसर भी कोज कर सकती है। तो ये कुछ इम्पैक्ट थे जो कि रेडियो एक्टिव आइसोटॉप है उसके ऑर्गेनिजम्स पे होते हैं, हमारे एनवायरनमेंट पे होते हैं। ये प्लांट्स को भी नुकसान पहुंचाते हैं, एनिमल्स को भी नुकसान पहुंचाते हैं, और जो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है वहाँ भी उनको नुकसान पहुंचाते हैं। साथ ही साथ जो हमारा ह्यूमन है, ह्यूमन लाइफ है, उसके, उसको भी ये नुकसान पहुंचा सकते हैं। ठीक है, सो गाइज आई होप सबको समझ आ गया होगा टॉपिक, और अगर एक बार समराइज करना है इसको तो हम देख लेते हैं। सो, हमने पढ़ा रेडियो आइसोटोप के बारे में, ठीक है, radioisotopes. अब radioisotopes को हम रेडियो एक्टिव आइसोटॉप्स भी बोल सकते हैं। क्या होते हैं? जिनमें सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन हो, सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन हो, sorry same number of proton हो, ओके, और different number of, different number of neutron हो, और जिनके पास में जो न्यूक्ली है, जो न्यूक्ली है वो अनस्टेबल हो। अनस्टेबल होने की वजह से ये स्टेबल होने की ट्राई करेगा और इसके न्यूक्ली के अंदर जो एक्सेस एनर्जी है उस एक्सेस एनर्जी को ये क्या कर देगा, रेडिएशन की फॉर्म में एमिट कर देगा, ठीक है, रेडिएशन की फॉर्म में एमिट कर देगा। और ऐसे एटॉम्स या मॉलिक्यूल्स जिनके पास में सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन है, डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है और जिनके न्यूक्ली जो है वो अनस्टेबल है और स्टेबल आने के लिए अपने अंदर की जो एक्सेस एनर्जी है उसको रेडिएशन के फॉर्म में एमिट कर देता है, ऐसे मॉलिक्यूल्स को हम बोलते हैं radioisotopes. और ये रेडिएशन किस फॉर्म में एमिट कर सकता है भाई? ये गामा रेज भी हो सकती है, अल्फा पार्टिकल भी हो सकते हैं, बीटा पार्टिकल भी हो सकते हैं और न्यूट्रॉन्स भी हो सकते हैं। वन बाय वन करके हमने इन सबको भी कवर कर लिया, ठीक है। इसके अलावा जो radioisotopes है उनकी प्रॉपर्टी के बारे में अगर देखें तो सबसे पहली प्रॉपर्टी तो यही हो गई कि भाई ये रेडिएशन को एमिट करते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये हाफ लाइफ रखते हैं, ओके, और इसके अलावा ये इनमें पेनेट्रेट करने की पावर होती है, ये पेनेट्रेट कर सकते हैं किसी भी, अ, किसी भी, अ, वस्तु को या फिर थिंग को, लेकिन डिपेंड करता है कि भाई ये, अ, कितना जो डेंस पार्टिकल है उसको क्या कर सकते हैं, पेनेट्रेट कर सकते हैं। जैसे कि अगर अल्फा की बात करें तो ये तो सिर्फ एक कागज़ की पन्नी को आगे क्रॉस नहीं कर पाएगा, ठीक है। और बीटा की बात करें तो ये कागज़ की पन्नी को तो क्रॉस कर देगा, लेकिन एक क्लॉथ जो है, एक कपड़ा है, उसको क्रॉस नहीं कर पाएगा, पेनेट्रेट नहीं कर पाएगा। गामा रेज में सबसे ज़्यादा पेनेट्रेशन पावर होती है, यानी ये क्लॉथ को भी क्या कर देता है, पेनेट्रेट कर देता है। लेकिन इसको ब्लॉक करने के लिए हम जो भी एक थिक लेड का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा, अ, जो भी डेंस मटेरियल है उसका यूज़ कर सकते हैं गामा रेज को। और सबसे ज़्यादा हार्मफुल जो होता है वो न्यूट्रॉन्स होते हैं। न्यूट्रॉन जो है वो एयर में भी बहुत ज़्यादा दूर तक ट्रेवल कर सकते हैं। अ, इन सब के कंपेरिजन में सबसे ज़्यादा हार्मफुल होते हैं न्यूट्रॉन्स, ठीक है।
सो एप्लीकेशन देख लिए हमने कि मेडिकल इंडस्ट्री में होता है भाई इसका यूज़ कई डिजीज़ को ट्रीट करने में और क्या करने में, ट्रीट करने में और डायग्नोज करने में। इसके अलावा इंडस्ट्रीज़ में भी हो सकता है, कोई भी मैकेनिज़्म है उसके अंदर वो पूरी मैकेनिज़्म जो है उसकी स्टडी करने के लिए कर सकते हैं। एग्रीकल्चर में भी कर सकते हैं। गामा रेज जो है वो भी कई जगह पे यूज़ की जा सकती है, ठीक है। और इसके फाइनली हमने इम्पैक्ट ऑन ऑर्गेनिज्म भी देख लिया कि भाई इनके यूजेस होने के साथ साथ में इनके कुछ नुकसान भी है, ये ऑर्गेनिजम्स को और एनवायरनमेंट को हार्मफुल, हार्मनेस भी पहुंचाते हैं, यानी नुकसान भी पहुंचाते हैं। तो I hope सबको टॉपिक समझ में आ गया होगा। अगर टॉपिक अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में और सब्सक्राइब कर देना अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो, ठीक है। नहीं लगा हो तो आपकी मर्जी है भाई, यहाँ तक लास्ट तक देखा है तो श्योरली टॉपिक समझ में तो आया ही होगा। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन जो है उसको भी प्रेस कर देना, ठीक है। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।